श्रीकांत, मनोज, जयप्रकाश, आवाज येते माझा?
Yes sir.
Okay, good. आज आपण दोन टॉपिक कव्हर करणार आहोत. पहिला म्हणजे मेथड Overloading आणि दुसरा जो आहे तो आहे method recursive method. So method overloading, let's discuss. What is what is method overloading? What is method overloading? So object oriented ची फर्स्ट कन्सेप्ट जी आहे तुमची ही मेथड Overloading मध्ये कव्हर होते. ऑब्जेक्ट ओरिएंटेडमध्ये फर्स्ट कन्सेप्ट जी आहे तुमची ती आता आपण बघत आहोत Overloading, आणि त्याला कन्सेप्टचं नाव आहे पॉलिमॉर्फिझम. कॅपिटल थोडंसं चांगलं नाही वाटत आहे म्हणून पॉलिमॉर्फिझम. टायपो असेल सो इग्नोर it. Okay, polymorphism म्हणजे काय, नेमकं काय असतं याच्यामध्ये? Polymorphism means what exactly? The same thing we are using in a many form. एक गोष्ट किंवा एक टेक जे आहे ते आपण मेनी फॉर्ममध्ये यूज करत असतो, त्याला आपण पॉलिमॉर्फिझम असं म्हटलं जातं. Same thing in multiple way, many forms म्हणजेच पॉलिमॉर्फिझम आहे. That is simple thing. So याच्यामध्ये दोन प्रकार आहेत. फॉर एक्झाम्पल मेथडमध्ये मी तुम्हाला सांगतोय, same method, same method we use in different form or many form, different forms, that is called polymorphism.
There are there are two types of there are two types of polymorphism आणि याच्यावर क्वेश्चन विचारतात, सो बी केअरफुल here. इथे आपण फक्त सिंटॅक्स कव्हर करतोय, पण पुढे तुम्हाला इन डेप्थमध्ये अजूनही मिळेल, but this needs to be understand crystal clear. तुम्हाला व्हिज्युअलाइज व्हायला पाहिजेत की काय आहे पॉलिमॉर्फिझम. सो दोन प्रकारचे पॉलिमॉर्फिझम आहे तिथे. एकाला म्हटलं जातं डायनामिक पॉलिमॉर्फिझम आणि त्यालाच म्हटलं जातं रन टाइम पॉलिमॉर्फिझम. काय म्हटलं जातं त्याला? Run time. जर काय दोन्हीपैकी काही जरी विचारलं, dynamic or the run time, it is a similar. Then second one is static polymorphism और यालाच म्हटलं जातं compile, compile time, compile time polymorphism. Polymorphism हाच वरचा, ठीक आहे. दोन आहेत. पॉलिमॉर्फिझम म्हणजे काय, एकच सेम फॉर एक्झाम्पल एकच मेथड आपण डिफरंट वे मध्ये जर यूज केलं तर त्याला आपण पॉलिमॉर्फिझम असं म्हणतो. याच्यामध्ये दोन वे आहेत, दोन टाइप्स आहेत. पहिला आहे डायनामिक, ज्याला आपण दुसरा जो आहे स्टॅटिक. रन टाइम किंवा कंपाईल टाइम या दोन्ही जे नावं आहेत ते एकाचेच आहेत. तर हे लक्षात ठेवा. परत एकदा मी सांगतो की दोन प्रकारचे जे आहेत तुम्हाला पॉलिमॉर्फिझम पाहायला मिळतात. पहिला डायनामिक आणि दुसरा जो आहे स्टॅटिक किंवा रन टाइम किंवा कंपाईल टाइम, दोन्ही तुम्ही असं म्हणू शकता. सो डायनामिकमध्ये तुम्हाला एक एक्झाम्पल बघायला मिळणार आहे आणि त्याला म्हटलं जातं ओव्हर रायडिंग. ओव्हर रायडिंग याच्यामध्ये तुम्हाला फॉर एक्झाम्पल मेथड ओव्हर रायडिंग खूप सिमिलर वर्ड आहेत आणि स्टॅटिक कंपाईल टाइम पॉलिमॉर्फिझममध्ये मिळतं method overloading. Loading and riding विसरायचं नाही, कन्फ्युज व्हायचं नाही. मोस्टली इंटरव्ह्यू विचारताना पहिल्यांदा जेव्हा, विशेष करून पहिल्यांदा जेव्हा इंटरव्ह्यू होतो तेव्हा सगळेजण याच्यामध्ये कन्फ्यूज होतात आणि कन्फ्यूज केलं जातं की Overloading एक्झॅक्टली रन टाइम आहे की over riding exactly run time आहे. याच्यात कन्फ्युजन व्हायचं नाही आणि तुम्हाला स्ट्रिक्टली क्लिअरली दोघांमधला डिफरन्स जो आहे तो माहीत असलाच पाहिजे. ओव्हर रायडिंग जे आहे ते आपण रिलेशनशिप जे चॅप्टर आहे जावाचं त्याच्यानंतर आपण कव्हर करणार आहोत. बट राईट नाव आपण डिस्कस करणार आहोत method overloading. Okay, so now, now what is a method loading? Same name of a method, in a class with different different size, different type size of parameter, that is called that is called method overloading. बघा फॉर एक्झाम्पल कधी same name of a method in a class म्हणजे सेम क्लासमध्ये जेव्हा एकाच क्लासमध्ये सेम नावाच्या मेथड घेतो but different type of that particular parameter or size, that is called method overloading. For example, for example मी इथे एक मेथड घेतली आहे, क्लास एकच आहे माझा. बघा क्लास let's see student किंवा let's see calculation, एक क्लास आहे. This is the one class, public void add, the same name of method again, this is a single method. तर इथे ओव्हरलाय Overloading जे आहे तुमचं झालेलं नाही आहे. जेव्हा तुम्ही same method public void add, आता Overloading जे आहे तुमचं होईल का, कारण की सेम नावाची जी मेथड आहे ती तुम्ही परत त्याच क्लासमध्ये घेतली आहे. पण वेट अ मिनिट, हा तुम्हाला कंपाईल टाइम एरर देईल. का एरर देईल? रेड येईल. त्याचं असं म्हणणं आहे की ऑलरेडी अशीच मेथड जी आहे ती डिक्लेअर केलेली आहे, डिफाईन केलेली आहे, डिफाईन केलेली आहे असं सांगेल. मग याच्यामध्ये आपल्याला डिफरंट करणं काय गरजेचं आहे? Different type size of parameter means what exactly, जर इथे एकही पॅरामीटर नाहीये तर तुम्हाला at least I N T num one असं एक पॅरामीटर घ्यावं लागेल. ठीक आहे. साईज मीन्स what exactly, की number of, number of data type किती घेतलेत आपण. बघा नंबर ऑफ याच्यामध्ये किती डेटा टाईप आहे? झिरो. याच्यामध्ये किती आहे डेटा टाईप? झिरो. तर हे चालणार नाही. So you need to specify difference between size. मी इथे घेतोय num. So now it suppose to work. Okay, I am opening my IntelliJ as well. Uh, कुणाला विचारायचं आहे आणि doubt between the what is the method overloading. Overloading means what exactly? The same name of the method in the same class we are using, but it must be different of the or size of the parameter. Means if here is a zero parameter, here I had to go one parameter. Then again, if I want to the take another one, then I have to do one thing. Suppose this is also applicable. This is also This is also applicable. This also, this will also work. Why it is work? Because of here is a one parameter and here also one parameter. So how it it work? Because its type, data type is a different. So that's why I have put here the different type, or I can mention here or size of parameter. So this simple concept called method overloading. Okay. Now क्या नहीं हो सकता, अगर मान लो मैंने यहाँ पे इसका जो रिटर्न टाइप INT कर दिया तो ये डिफरेंट मेथड हो गई है। This is not similar method to this one. Each and everything must be similar. अगर ये वॉइड है तो everywhere suppose void only, means entire signature, whatever return type or something, that must be same. Any question guys? इस पे कुणाला समजलं नाही? श्रीकांत, काय डेफिनेशनमध्ये आणि एक्झाम्पलमध्ये तुम्हाला डिफरन्स वाटतंय? काही कन्फ्युजन आहे कुणाला? अभिषेक?
No sir.
Okay, Mahindra, Varsha?
Hello sir.
हाँ Jayaprakash बोलिए।
No sir. Sir overloading में रिटर्न टाइप भी सेम ही होगा क्या?
हाँ, Overloading में each and everything must be similar.
Okay.
क्या कोई भी नहीं होगा। ये है कंसेप्ट। बहुत लोग इसमें परेशान होते हैं, इंटरव्यूअर आपको जो है बहुत परेशान करते हैं। और वो रियल टाइम वाले एग्जांपल तो मैं आप लोगों को कंपैरिजन तभी बता दूँगा जहाँ पे ज्यादा मुश्किल होती है। तो यहाँ पे अभी मैं राइट now ये ऊप्स का एक कंसेप्ट है गाइज, तो मैं यहाँ पे एक और पैकेज बनाऊँगा जिसका नाम होगा ऊप्स। ये जो है ऊप्स का कंसेप्ट है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। ये इंटरव्यू के लिए आपको करना जरूरी है, ये समझना तो बहुत ही जरूरी है। नाउ मैं अभी से लिखता हूँ method overloading, method overloading example.
It is not visible.
Okay, mm, I guess I have shared the only one. So now I'm sharing my entire screen. So it's supposed to be visible now. Please confirm, Madhu.
Yes, sir.
Yeah, that's great. Thank you, Madhu.
Okay. <clears throat> So we have a class. Uh, simply we have a class. Now we want to override a method. So just I am saying here void void greet greet, or I'm saying that welcome. This is the method. I am saying that system dot dot println welcome. Okay, that's it. And I'm going to call here. So this I need to make it static, and I am calling that method. That's it. काय हे एक्झाम्पल मेथड Overloading आहे मित्रांनो? Guys please let me know काय हे एक्झाम्पल मेथड Overloading आहे?
No.
Aarti, Pooja, Nikhil?
No sir.
No, sir.
Absolutely not. Okay, now public static void welcome one. Now
Yes sir.
No, sir.
Aarti, Aarti,
Yes sir.
ये आपको ऊपर वाली जो मेथड है फर्स्ट, इसका क्या है? वेलकम है, और नीचे वाली में
Welcome. इसमें पैरामीटर नहीं दिया है दूसरे वाले में।
नहीं नहीं, लेकिन नाम देखिए, नाम मैंने जानबूझ के थोड़ा कंफ्यूजन किया है, प्लीज एक बार चेक कीजिए, नाम देखो दूसरा।
वेलकम वन दिया है सर।
हाँ, वेलकम वन है, तो ये अलग नाम हो जाएगा। जैसे ही अलग नाम होता है तो that will not be से, नाम भी सेम होना चाहिए, उसका रिटर्न टाइप भी सेम होना चाहिए, मैंडेटरी है ये नाम में।
सिर्फ चेंजेस पैरामीटर्स में होंगे।
हाँ, सिर्फ चेंजेस जो होंगे पैरामीटर में। देखो अभी यहाँ पे एरर आ गया, ये एरर क्यों आ जाता है? क्योंकि यहाँ पे भी जीरो आर्गुमेंट है और यहाँ पे भी जीरो आर्गुमेंट, मतलब पैरामीटर ही नहीं है एक भी, यहाँ पे भी जीरो पैरामीटर है और यहाँ पे भी जीरो, मतलब कुछ है ही नहीं।
हाँ।
तो कंपाइलर कैसे पता करेगा ये ना? देखो रन नहीं कर रहे हैं हम लोग, इसे कंपाइल का, इसे कंपाइल टाइम क्यों कहते हैं कि कंपाइल है ना, कंपाइलर जो है मतलब कि अभी पहचान लेता है रन होने से पहले। जैसे कि हमने यहाँ पे क्लिक करके रन करते हैं ना, तो वो रन टाइम होता है, मतलब रन होने के बाद कुछ होगा, लेकिन रन होने से पहले जो एरिया होता है वो कंपाइलेशन का होता है। तो कंपाइल टाइम पे ही वो डिटेक्ट कर लेता है कि ये सही है या गलत है, और इनमें से कौन सी मेथड जो है एग्जीक्यूट होने वाली है। ये आप भी मुझे बताओगे कि कौन सी मेथड एग्जीक्यूट होगी। लेट्स सी, यहाँ पे मैं एक डाल देता हूँ स्ट्रिंग नेम और प्रिंट करते हैं system dot out dot println welcome, and again I have to use this.
तो दोनों मेथड में क्या डिफरेंस है अभी? अभी तो ले लिया इसने, दोनों में क्या डिफरेंस है बताओ। इसमें हमने एक पैरामीटर जो है ये ले लिया है, ठीक है, ये पैरामीटर ले लिया है। तो आप मुझे बताओगे कि इसमें से कौन सी मेथड एग्जीक्यूट होगी, क्योंकि वेलकम ये भी मेथड है और ये भी मेथड है, फिर भी कंपाइलर कौन सी मेथड इनमें से रन करेगी?
First one.
रीजन बताओ क्यों?
सर क्योंकि कोई पैरामीटर पास नहीं हुआ है।
आरती आपको क्या लगता है, पूजा आपको क्या लगता है कौन सी मेथड एग्जीक्यूट होगी? तो कंपाइलर क्या करता है, जब दोनों नाम सेम है, कंपाइलर क्या चेक करता है, फर्स्ट टाइम मेथड का जो नाम है वो दोनों जो है वो कंपाइलर चेक करता है, और ये भी वेलकम है और ये भी वेलकम है, लेकिन इसमें मैंने पास नहीं कोई की वैल्यू, यहाँ पे तो जीरो आर्गुमेंट है, ओके, तो ये मैच कर देता है कि कोई डेटा पास नहीं किया यहाँ पे। तो पहले बार ना कंपाइलर फर्स्ट क्या करता है कि नाम से पहचानता है, अगर नाम भी सेम है ना तो नंबर ऑफ पैरामीटर और साइज ऑफ पैरामीटर और डेटा टाइप से पहचान लेता है। अभी अगर मैंने यहाँ पे मान लो एक नाम डाल दिया तो ये जो वैल्यू है ये मैच करेगा कि क्या एक पैरामीटर वाला कौन सा मेथड है यहाँ पे, नहीं ये तो नहीं होगा क्योंकि इसमें एक पैरामीटर नहीं है, तो इसे मैच करके इसे एग्जीक्यूट करेगा। तो ये कंपाइलर जो है पहले ही आइडेंटिफाई कर लेता है कि मुझे, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो ना, जो मेथड एग्जीक्यूट होने वाली है ना, ये स्लाइटली लाइट ब्लू दिखाई दे रही है आपको थोड़ा, और ये ग्रे में दिखाई दे रहा है, मतलब ये कॉल नहीं होगी अगर आपको कलर थोड़ा सा दिखाई दे रहा होगा तो। और जैसे ही मैं इसे हटा देता हूँ, ये पैरामीटर को हटा देता हूँ मैं, तो देख लीजिए जैसे ही हटा देता हूँ तो ये ग्रे हो गई, मतलब ये कॉल नहीं होगी। वेलकम का स्पेलिंग गलत हो गया। तो ये है, मतलब कंपाइलर, कंपाइलर को पहले ही पता चल जाता है कि कौन सी मेथड एग्जीक्यूट करनी है। कैसे कंपाइलर पता करता है कि उसकी साइज क्या है पैरामीटर के, उसके हिसाब से। अभी अगर आपको ये और एक देख लेते हैं दूसरा example, public static void welcome को ही हम लोग करने वाले हैं, ये Overloading का एग्जांपल है। तो system dot out dot println welcome and then यहाँ पे मैं चेंज कर देता हूँ डेटा टाइप एंड व्हाटएवर, बस इतना मैं चेंज कर देता हूँ, दैट्स इट. तो अभी जो है अगर मैंने यहाँ पे 100 पास किया तो कौन सी मेथड एग्जीक्यूट होने वाली है?
सेकंड.
सेकंड वाली क्यू
तो इंटीजर दिया है सर वो।
इंटीजर.
यस उसका डेटा टाइप है और मैंने पास किया इंटीजर अभी इसे मैं अगर ऐसे कर दूं तो अभी कौन सी होगी? अभी कौन सी होगी Method execute?
String.
String वाली होगी। क्योंकि उसे डबल इन्वर्टेड कोट में लिखा है।
हा तर सांगा. पूजा आरती मधु काय व्हायला पाहिजे?
स्ट्रिंग वाली होगी क्योंकि उसे डबल इन्वर्टेड कोट में लिखा है।
हाँ तो वो एज अ स्ट्रिंग ये ऐसे कंफ्यूज करेंगे आप लोगों को ऐसा एग्जांपल देखिए। तो ये आपको पक्का ध्यान देना है ठीक है? तो ये एग्जीक्यूट करना बड़ी बात है। कंसेप्ट अगर आप समझोगे ना दो लाइन का तो 2000 लाइन भी लिखने के लिए आपको कुछ बड़ी बात नहीं होगी। बट अगर आप प्रोग्राम रटोगे तो 2000 लाइन आपके लिए पहाड़ जैसे लगेगी। कंसेप्ट आपकी क्लियर होनी चाहिए। कॉन्फिडेंस आएगा जैसे कंसेप्ट आपकी क्लियर होगी। Yes that's correct. So this is uh, this is our first concept which is uh, क्या सीखा हमने आज बताओ मुझे फटाक से। भूल गया मैं शायद से।
Overloading.
हाँ अभी याद आया thank you. हाँ बराबर मेथड Overloading ही हमने सीखा है। मैं हमेशा उसका नाम भी क्लास का नाम भी वही देता था जो एग्जाम्पल होना चाहिए। Let's think about the another then. आजची जी दुसरी आहे मेथड ओव्हर आणि आपण इथे मेथड ओव्हरलोडिंगच करू शकतो ओव्हर रायडिंग नाही करू शकत. आपल्याला रिलेशनशिप तिथे शिकावी लागणार आहे तेव्हाच आपण ओव्हर रायडिंग शिकू शकतो. Now it's done of the overloading and second concept is today's concept is recursive method or you can say method recursive. जे काय असेल ते तुम्ही तुम्हाला जे काय म्हणायचं ते तुम्ही म्हणू शकता. Recursion म्हणजे काय? Recursion म्हणजे काय? तर Recursion म्हणजे एकच गोष्ट कंटिन्युअसली होतच राहील. It's like a loop but infinite पर्यंत होतच राहणार होतच राहणार. ठीक आहे होतच राहणार ते थांबणार नाही. ओके आणि Recursion कधी होतं? When when a method called when a method call itself ये कब अकड़ होता है, ऐसे सिचुएशन कैसे आएगा? जैसे कि मैंने एक मेथड बनाई ऐसे public public void let's see add और और खुद को ही खुद मैंने कॉल किया यहाँ पे ऐड। जब कोई मेथड खुद को ही कॉल कर लेती है तो उसे बन जाता है Recursion मेथड। मतलब ये चलती ही जाएगी, रुकेगी नहीं, it won't stop. मैं यहाँ पे सिंपली कुछ लिख देता हूँ, system dot out dot println. बड़े बड़े प्रॉब्लम जो है Recursion मेथड से सॉल्व किए जाते हैं, लूप से सॉल्व किए जाते हैं। ओके, कोई डाउट है इसमें समझने के लिए कि रिकर्सिव मेथड कब बनती है? जब हम एक मेथड बनाते हैं और सेम मेथड को खुद ही वो मेथड कॉल कर लेती है तो वो Recursion हो जाता है। और Recursion मतलब इन्फिनाइट तक चलते ही जाएगा, रुकेगा नहीं। रोकने के लिए हमें कुछ लॉजिक लिखना पड़ेगा। रोकने के लिए आपको कुछ लॉजिक लिखना पड़ेगा, तभी जाके वो रुकेगी। So let's start the coding. मैंने इंटायर स्क्रीन तो शेयर की है, स्क्रीन दिसत है ना?
Yes sir.
Recursive और Recursion मेथड एग्जाम्पल. मोठमोठे प्रॉब्लेम जे आहेत लूप आणि Recursion मेथडने सॉल्व्ह केले जातात. This is part of the data structure and algorithm guys. Which method should be used and what time, what is the time complexity and space complexity. So this is a little bit, uh, tricky and tough things which will achieve only by the practicing. जो तुम्हाला त्या दिवशी प्रॉब्लेम टफ वाटला ना, म्हणजे जो केला होता, त्याचं कारण आहे की आपण ही बेसिक कव्हर केलेलं नाहीये आणि we need a practice. So any tough problem we need to face. So now let's think. I am going to create here public void add and just simply I am printing. आता Recursion झालं का याचं? गाईज मला तुम्ही सांगा Recursion झालं का याचं? मी याला स्टॅटिक ही बनवतो.
नो.
पूजा आरती, इसका Recursion हुआ है क्या?
नहीं अभी।
अभी तक Recursion नहीं होगा, ये सिंपली एक वन टाइम जो है एग्जीक्यूट होके बंद हो जाएगा। हेलो, सो Recursion कैसे होगा? जैसे ही आप खुद को यहाँ पे कॉल कर दोगे, now it's done the Recursion. और यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे एक इंटेलिजेंट ने मस्त सिंबल भी दिया, रिकर्सिव कॉल।
Look it. So now if I, मैंने रोकने के लिए तो कुछ लॉजिक ही नहीं लिखा है, तो ये तब तक चलेगी जब तक मैं इसे, या तो इसकी मेमोरी जो है ना जेवीएम की, हाँ देखो ये जेवीएम की मेमोरी जो है वो एरर आउट हो गई, मतलब वो खत्म हो गई, द लैंग इंस्ट्रूमेंट समथिंग, और ये बहुत टाइम तक चला, ये देखो बहुत बार चला रहेगा, और जब तक मेमोरी वो खत्म नहीं होती तब तक वो चलते ही जाता है, चलते ही जाता है। ऐसे ढूंढते बैठो, फिर मैं एंड में चला जाता हूँ इसके, and let's check like this. तो इसे रोकने के लिए आप क्या कर सकते हो, कैसे भी करके आपको रोकना होता है। इसे रोकने के लिए कोई कंडीशन लगाओ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे काम करता हूँ, स्टैटिक आईएनटी काउंट, ठीक है। अरे यार ये मेरा, I need to use another laptop so that won't affect this kind of the problem. Okay, मैंने एक वेरिएबल ले लिया है और काउंट की वैल्यू कितनी है सब बताइए, वन है। और ये मुझे ना रिकर्सिव तब तक ही कॉल होने देना है जब तक कि काउंट की वैल्यू टेन ना हो, और each and every time I am going to, I am going to increment it by one. So एक बार चेक कर लेते हैं वन से, ठीक है। अभी ये काउंट करेगा वन टू थ्री, लेकिन अभी भी वो कुछ नहीं होगा। हमें यहाँ पे कंडीशन लिखनी है कि अगर काउंट की वैल्यू इक्वल इक्वल अगर इक्वल इक्वल टेन है या ग्रेटर देन ले लेते हैं, चलो ठीक है, काउंट काउंट तब तक ही चला देंगे जब तक कि काउंट की वैल्यू लेस देन टेन नहीं होती। ये तब तक ही कॉल होगा। मैं इसे करली ब्रैकेट में इफ की कंडीशन डाल दे रहा हूँ। क्यों? क्योंकि अगर ये वो तभी कॉल करेगा इस मेथड को, रिकर्सिव तभी होगी, तब तक ही होगी जब तक कि काउंट की वैल्यू लेस देन टेन, मतलब लेस देन टेन मतलब नाइन तक है, तो ये नाइन तक चलना चाहिए। एंड फॉर, फॉर हमारे इसके लिए देखने के लिए कब तक चला है, इसलिए हम लोग एक बार इसे, इसलिए हम लोगों को रोकना, ये सब हमने जुगाड़ इसलिए किया है कि ये चलना चाहिए, it's suppose to stop somewhere. तो हमने स्टॉप करने के लिए क्या लॉजिक लगाया है कि बाहर हमने काउंट वन किया तो एवरी टाइम पे वो वन से इंक्रीमेंट होगा, वन टू थ्री फोर फाइव। अभी देखो मैं अगर डिबग करूँगा यहाँ पे एंड मैंने डिबग, डिबगिंग लगा दिया यहाँ पे, डिबगिंग करते करते हम लोग देख लेते हैं कि क्या होगा। सो अलाउिंग it, ठीक है। तो अभी ये जो कंडीशन है आपकी, यहाँ पे मैंने रखा है, ये क्या है? ट्रू है। क्यों ट्रू है? क्योंकि काउंट की वैल्यू क्या है अभी? वन है। ओ सॉरी टू हो गई। देखो ये वन और इसके अंदर प्लस प्लस वन हुआ तो इसकी वैल्यू जो है वो टू हो गई। तो इसने क्या बोला है कि टू जो है वो लेस देन टेन है तो ये कंडीशन ट्रू है। तो ट्रू होगी तो ऑब्वियसली ये अंदर जाएगा, खुद को कॉल करेगा वापस से। यस, खुद को कॉल कर लिया। फिर इसकी वैल्यू देखो क्या हो गई है, थ्री हो चुकी है। सो चलते ही जाएगा वो, फोर होगा, देन फाइव होगा, देन सिक्स होगा, देन सेवन होगा। अभी कितना हुआ है चेक करो, कितना हुआ है अभी? एट हुआ है, देन नाइन, और अभी चेक करो इसका काउंट कितना हुआ है, टेन हो चुका है। सो एक बार आइए और यहाँ पे रखिए, क्या हुआ कंडीशन क्या हुआ इसकी? फॉल्स, तो ये नहीं चलेगा। तो ऐसे आपको रिकर्सिव मेथड को रोकने के लिए कुछ लॉजिक, ऐसा नहीं कि ऐसे ही लिखना है, आपके प्रोजेक्ट में रिक्वायरमेंट कुछ अलग तरह की रहेगी, आपके एरे की साइज पे डिपेंड करेगा, बहुत सारे लॉजिक होते हैं। तो ये एक सिंपल वन लॉजिक है जो हम लोग रिकर्सिव मेथड को इस तरह से स्टॉप करते हैं। तो देखो आपका सिर्फ टू टू यही प्रिंट हो गया। अगर मुझे वन से प्रिंट करना होता तो ये देखो यहाँ से वन आया और यहाँ पे वन ऐड होके टू हुआ। अगर मैं ये और ये प्रिंट के बाद अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ, लेट्स सी, इसके बाद में तो वन टू थ्री टेन तक प्रिंट कर देगा। सो नाउ इट्स फाइन. क्या आपको रिकर्सिव फंक्शन में कोई डाउट है? आप पूछ सकते हैं मुझे, रोकने के लिए आपको मदद करनी पड़े। ओ सॉरी, देखो क्या हुआ है यहाँ पे, यस यस, क्यों? अगर जैसे ही मैंने लास्ट में डाला ना तो ये कभी यहाँ से ही ऊपर जा रहा है, फ्रॉम पंद्रह नंबर से यहाँ पे कॉल हो रहा है ना, तो यहाँ पे जा रहा है वापस, तो ये कभी काउंट तक आ ही नहीं रहा है, नीचे तक नहीं आएगा। अभी वो चल जाएगा सही से। Let's see. तो ये आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपके लिए अच्छा है। तो ये है आपका एग्जाम्पल और आज का सेकंड टॉपिक। सो आप मुझे अभी लेट मी आस्क क्वेश्चन।